सरोकार।
गोवा में आठ सपा विधायक बीजेपी में शामिल, मुंबई में ईडी के छापे, इक्यानवे किलो सोना बरामद। एन सी पी नेता अजीत पवार ने सरकार को घेरा, कहा सौदा महंगा पड़ेगा। हिंदू पक्ष के अठारह वकील करेंगे बहस, मुस्लिम पक्ष के वकील बोले सबूतों के साथ रखेंगे पक्ष। सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया, बंगाल के मजदूर की हत्या में शामिल थे दोनों आतंकी। दिल्ली पुलिस ने एक्ट्रेस से की पूछताछ, एक्ट्रेस नहीं दे पाई कई सवालों के जवाब। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। रुक करते हैं खबरों की ओर। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने दो दिवसीय गोरखपुर दौरे के दौरान चरगवां प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचे, जहां उन्होंने हेल्थ Atm का शुभारंभ किया। वहीं इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा, स्वास्थ्य लोकहित से जुड़ा विषय है। प्रदेश सरकार हर व्यक्ति को अत्यधिक शिक्षा, चिकित्सा और जांच की सुविधा देने के लिए तैयार है। साथ ही लोक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए सरकार अगले तीन महीने में प्रदेश के सभी प्राथमिक और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर हेल्थ Atm की हाईटेक सुविधा उपलब्ध कराने जा रही है।
का ज्यादा लाभ उन क्षेत्रों में होगा जहां पर अक्सर ग्रामीण क्षेत्र में एक शिकायत हमारे पास आती थी कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में विशेषज्ञ चिकित्सक उतना नहीं दे पाते थे। सरकार चाहते हुए भी डॉक्टर की उपलब्धता नहीं थी। शहरी क्षेत्र में डॉक्टर हैं, वह निजी क्षेत्र में प्रैक्टिस करने वाला हो, किसी कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में हो, मेडिकल कॉलेज में हो, एम्स से जुड़ा हुआ हो या कहीं भी किसी भी संस्थान से जुड़े हुए डॉक्टर के साथ पहले से ही जिसके साथ हम लोगों ने वीडियो कॉल की सुविधा दी हो, वहां से जोड़ करके हम किसी भी पेशेंट को बेहतरीन स्वास्थ्य सुविधा सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में भी उपलब्ध करवाने का कार्य कर सकते हैं। और उस दृष्टि से हेल्थ Atm की शुरुआत चरगावां पी एच सी से हम लोगों ने की है।
एक मिनट। खबर सीतापुर से है, जहां जनपद में ब्लॉक प्रमुख कार्य समिति की बैठक की गई। वहीं इस दौरान खंड विकास अधिकारी को पंचायती राज के सभी अधिकारियों ने अपने अपने विभाग की योजनाओं की जानकारी दी। साथ ही कार्य समिति गठन की भी कार्रवाई पूरी की गई।
जो क्षेत्र पंचायत की बैठक बुलाई गई थी, इसके पूर्व में पच्चीस अगस्त को यहाँ बैठक बुलाई गई थी। उस वो बैठक डिकोरम की वजह से स्थगित कर दी गई थी। उसी के कंटिन्यूटी में आज की बैठक बुलाई गई थी। बैठक में जो भी निर्धारित एजेंडे थे सब पर चर्चा हुई और कार्य योजना इन लोगों द्वारा सामान्य क्षेत्र पंचायत द्वारा जो कार्य योजना दी जाएगी उसको सम्मिलित करते हुए कार्य योजना तैयार करके जिला पंचायत को फिर प्रेषित कर दी जाएगी और उसको वेबसाइट पे अपलोड करा दिया जाएगा।
लखनऊ में अतीक अहमद की करोड़ों की प्रॉपर्टी पर कुर्की की गई। इस दौरान लखनऊ पुलिस की टीम के साथ प्रयागराज पुलिस कोठी को कुर्क करने पहुंची। आठ सौ वर्ग मीटर में बनी इस कोठी की अनुमानित कीमत लगभग आठ करोड़ बताई जा रही है। आपको बता दें कि अतीक अहमद पर गैंगस्टर एक्ट के तहत तीन प्रॉपर्टी की कुर्की की जा रही है, जिनमें से दो प्रॉपर्टी प्रयागराज और एक प्रॉपर्टी लखनऊ में है। सीतापुर नेशनल हाईवे चौबीस पर भीषण सड़क हादसा हुआ। आपको बता दें कि चालीस लोगों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली की एक ट्रक से भिड़ंत हो गई। इस दौरान चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, साथ ही छत्तीस लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। वहीं शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया।
क्या नाम है आपका?
कैसा जहाँ
अभी जब आप लोग यहाँ हॉस्पिटल आए हैं तो क्या डॉक्टर यहाँ पर मौजूद हैं?
नहीं नहीं हमारे पास हम नहाए तो डॉक्टर नहीं थे मौजूद।
अच्छा, आपको आए हुए यहाँ कितनी देर हो?
ट्रैक्टर जो था शाहजहाँपुर से आ रहा था हथौड़ा मोहल्ले से, जो उन्होंने बताया ये देवा शरीफ जा रहे थे, कल बृहस्पति है। ये अपने सीतापुर से लखनऊ रोड की तरफ जा रहा था और जो ट्रक था वो लखनऊ से सीतापुर की तरफ जा रहा था। अचानक मोड़ के एक खड़ा हुआ ट्रक पे उस पर टक्कर मारा और ट्रैक्टर पे बिल्कुल टक्कर मार दी, जिसमें करीब चार पांच लोग मरे हैं,
हम्म। अच्छा, और कुछ लोग घायल भी हैं?
घायल भी हैं, पाँच छः लोग घायल भी हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा।
इतना भयानक हादसा।
आज रात्रि में लगभग बारह बजे एक परिवार अपने संबंधियों के साथ शाहजहांपुर रोजा से बाराबंकी देवा शरीफ जा रहा था, जहां उनके बच्चे का कल मुंडन था। वो लोग अपने परिवार के ट्रैक्टर ट्राली पर बैठ कर के जा रहे थे। रास्ते में बरसात शुरू हो गई। ये लोग सिधौली कस्बे के पहले ही जहां रोडवेज है उसके कट के पास मुड़ने का प्रयास किए। सामने से आ रहे ट्रक ने इनको टक्कर मारा, ट्रैक्टर इनका पूरा नष्ट हो गया और बाद में पीछे से एक ट्रक और आया, उस तो टक्कर मार दिया उनके ट्राली पर, जिसमें करीब चार लोग की तत्काल मौके पर मौत हो गई थी। चार लोग और गंभीर रूप से घायल हैं।
लखीमपुर की खीरी थाना क्षेत्र में एक युवक की लाइसेंसी राइफल से गोली मारकर आत्महत्या करने का मामला सामने आया है। आत्महत्या के बाद से परिवार में कोहराम मचा हुआ है। वहीं मृतक के भाई से पूछताछ में बताया कि मृतक कुछ दिनों से तनाव में था, जिसका इलाज चल रहा था। वहीं पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और मामले की जांच में जुट गई।
आपका क्या नाम है?
मोहम्मद असलम।
आप यहाँ क्यों आए हैं?
यहाँ जो है हमारे भाई ने जो है मानसिक संतुलन में उसका इलाज चल रहा था, उसने गोली मार लिया जी, ऑन स्पॉट ख़त्म हो गया भाई जी।
हाँ। अच्छा, हाँ, फिर क्या हुआ?
फिर हम लोग घर पर नहीं थे, जब आए तो ऑन स्पॉट ख़त्म हो चुके थे।
फिर?
फिर संबंधित पुलिस को सूचना दी गई, वो आए तो उन्होंने जो है बॉडी पी एम के लिए जिला।
हाँ। अच्छा, ये बीमार कब से थे दिमागी?
ये बीमार पाँच छः साल से डॉक्टर बी बी सिंह का इलाज चल रहा है, अभी परसों दिखा के गए।
जी। अच्छा, फिर? हो गई बात।
लखीमपुर के सिंहासन कोतवाली क्षेत्र में दो सगी दलित बहनों के शव एक पेड़ से लटकते हुए मिले हैं, जिसकी सूचना मिलते ही इलाके में हड़कंप मच गया, जिसके बाद भारी फोर्स मौके पर पहुंची। साथ ही कई आला अधिकारियों समेत आई जी लक्ष्मी सिंह भी घटनास्थल पर पहुंची। वहीं परिजनों और ग्रामीणों से पूछताछ में बाइक सवारों पर नाबालिग किशोरियों को घर से अगवा कर हत्या करने का आरोप लगाया है। वहीं इस मामले में मुख्यमंत्री कार्यालय ने घटना में संज्ञान लिया, साथ ही अधिकारियों से आवश्यक जानकारी ली। साथ ही सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और प्रियंका गांधी ने इस घटना पर ट्वीट किया। वहीं घटनास्थल का निरीक्षण करने पहुंची आई जी ने बताया कि किशोरियों के शव पर कोई चोट के निशान नहीं मिले हैं, पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी की जा रही है। वहीं परिजनों की तहरीर पर एफ I R दर्ज कर ली गई है। वहीं मामले में नामजद आरोपी छोटू सहित छह लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपियों से पूछ, पुलिस पूछताछ कर रही है। वहीं गिरफ्तार आरोपियों पर मर्डर, रेप सहित कई धाराओं में एफ I R दर्ज की गई है।
अरे बिटिया हमरा तिर बैठे हम स्नान करता बाबूजी, ऐसे बार बांधे, ऐसे बार नहीं धोए रहन तो ऐसे बांधे रहन और धोती धोए कहीं ऐसे डालन। और ये ये पहले तो गया तो हमके रोज आवत है तो जावे जाए दो।
कौन लोग थे, कहाँ से थे ये?
लालपुर के रहे तीन ठोर हमके रोज आवत ही।
उठा के लाए वहां से?
हाँ तकाई जब पेटी को तो ब्लाउज लेके गए नहीं डारे अंदर, जब फरसा के आड़ पहनता ऐसे बंदा गन्ना बैठा है या कहीं हाँ वो लादी से पीली बनियाने वाला या कहीं उजली बनियाने वाला और जो नीली बनियाने पर वो गाड़ी स्टार्ट कर और लाई भजा हम जब लियन तो मार से लात हमारे यादा पेटी को फटी गवा यादा लात हमारे पेटी को फट हमारा।
ये कहता हूँ अलग तरीका है तो सबके ऊपर तो मुकदमा लिख दीजिए सबके ऊपर। फिट हो जाओ
साइड ले लो इसे।
मैं सही बात बोल रहा हूँ, नेतागिरी कर रहा है यहाँ पे। कौन है ये लड़का?
जिम्मेदारी आपकी होगी, आप ग्राम प्रधान हो।
मतलब सबके सामने खुलेआम बोल रहा हूँ, मैं नेतागिरी कर रहा हूँ, मैं धमकी दे रहा हूँ।
आफ्ताब भाई किनारे ले चलो।
आपका बाइक किनारे ले
बिल्कुल स्पष्ट, किसी को कोई धमकी नहीं है। देखिए एक सेकंड रुकिए, पूरा समाज यहाँ पे, हम लोग पूरे समाज मेरे बात सुनिए, पूरा समाज के साथ हम लोग हैं।
बात सही है, दो घंटा चार घंटा छह घंटा होना वही है।
आप पूरा समाज अगर चाहेंगे उठ के चलना, हम लोग लेके जाएंगे, मेरी जिम्मेदारी है। जिस गाड़ी में जाएंगे मेरी जिम्मेदारी है।
प्राप्त होने लगी। डायल हंड्रेड के लोग, डायल वन वन टू के लोग तत्काल मौके पर पहुंचे थे और उन्होंने तुरंत रिस्पॉन्स दिया था। प्राइमा फेसी दोनों बच्चियां अपने ही दुपट्टे से हैंगिंग अवस्था में पाई गई हैं। शरीर पर जाहिरा तौर से कोई चोटें नहीं पाई गई। बाकी की जितनी चीज़ें हैं वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही क्लियर हो पाएंगी। परिवार वालों से अपील की जा रही, वो जैसा भी लिख कर देते हैं हम वैसा एफ I R लिखने।
इनके नाम Junaid son of Israel, Suhail son of Islamuddin, Hafizur Rahman उर्फ मझिलका सन ऑफ अजीजुर रहमान है। इसमें से दोनों लोगों को देर रात गिरफ्तार कर लिया गया था, सुहेल और हफीजुर रहमान को। जुनैद की गिरफ्तारी अभी थोड़ी देर पहले हुई है, एक एनकाउंटर हुआ है, उनके पैर में गोली लगी है संभवतः, तो अभी जस्ट थोड़ी देर पहले की बात है, उसमें गिरफ्तारी की गई है। तो चारों अभियुक्त जो नामजद किए गए तो उन सभी लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इन लोगों को बुलाया गया। इन दो लोगों ने, अब ये पांच लोग हो गए थे, पहले तीन थे मौके पे, पांच हो गए। इन सब लोगों ने मिलकर के साक्ष्य मिटाने की दृष्टि से उन दो लड़कियों को उस पेड़ पे फंदे के साथ डाल दिया। इतनी घटना अभी तक हमारे संज्ञान में आई है। पीएम की कार्रवाई चल रही है। पीएम की कार्रवाई होने के बाद हम लोग और भी डिटेल इस पर इन्वेस्टिगेशन करेंगे। अभी और पूछताछ बाकी है कई बिंदुओं पे, कई बिंदुओं, छोटे छोटे बिंदुओं पे हम लोग डिस्कशंस करेंगे। उस पर हम लोग अपने साइंटिफिक एविडेंसेस गैदर कर रहे हैं, लोगों के बयान होने हैं, अभी डिटेल इन्वेस्टिगेशन बाकी है। जैसी ऐसी बातें खुलती जाएंगी हम लोग उसको आप लोगों को अवगत कराते जाएंगे।
लखीमपुर के सिंहासन कोतवाली क्षेत्र से बड़ी घटना सामने आई है। दो सगी दलित बहनों के शव पेड़ से लटकते हुए मिले हैं। वहीं सूचना मिलते ही इलाके में हड़कंप मच गया, जिसके बाद भारी फोर्स मौके पर पहुंची, साथ ही कई आला अधिकारी भी मौके पर पहुंचे हैं। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता धीरज का रुख करेंगे। धीरज, लखीमपुर से एक बड़ी घटना सामने आई है, दो दलित बहनों के शव पेड़ से लटकते हुए मिले, इसको लेकर क्या जानकारी है?
देखिए, बिल्कुल आपको बता दूं, लखीमपुर खीरी के निघासन थाना क्षेत्र का पूरा मामला, जहां पर कल देर शाम पुलिस को सूचना मिली कि दो सब दो बहनों के शव जो पेड़ से लटक रहे हैं। पुलिस मौके पर पहुंची, उसके बाद में बराबर वहां पर ग्रामीण इकट्ठा होकर मृतका जो बहनें उनके उनकी मां के द्वारा आरोप लगाया गया कि हमारे पड़ोसी और, और कुछ अज्ञात लोगों के द्वारा दोनों बहनों को घर से अगवा करने के बाद में हत्या की गई। इस तरीके के से शिकायत करने के बाद में पुलिस पूरी तरह हरकत में आई। हरकत में आने के बाद में जो शवों का जो है पंचनामा भर के पी एम के लिए भेजा गया। वहीं ग्रामीणों, आक्रोशित ग्रामीणों और पुलिस की नोकझोंक भी हुई। उसके बाद में आला अधिकारी जिले के एस पी संजीव सुमन भी मौके पर पहुंचे, उनसे भी वार्ता हुई ग्रामीणों की, लेकिन ग्रामीणों ने हाईवे बाकायदा जाम कर रख कर रखा था। काफी देर नोकझोंक होने के बाद में जो ग्रामीणों को समझा बुझाकर शांत किया। वहीं इसी घटना की सूचना पर I G zone Lucknow I जी लक्ष्मी सिंह भी मौके पर पहुंची और बारीकी से घटना स्थल का जो मुआयना की। मुआयना करने के बाद में दोनों शवों को।
भर के पी एम के लिए लखीमपुर भेजा गया। अभी दोनों शवों का पी एम किया जा रहा है और वही जो परिजनों के आधार पे छह जो आरोपी है उनको भी अरेस्ट किया जा चुका है, उनसे अभी पुलिस की पूछताछ चल रही है। जी
धीरज, इस मामले में अभी कितने आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है और क्या कुछ निकलकर सामने आया है?
देखिए, जिस तरीके से अभी जिले के एस पी संजीव सुमन के द्वारा बताया गया कि छह आरोपियों की अरेस्टिंग हो चुकी है, उनसे उनसे एक एक पॉइंट पे बारीकी से जो पूछताछ की जा रही है। जो अभी छठा जो आरोपी जुनैद की अभी गिरफ्तारी हुई वो पुलिस मुठभेड़ के मुठभेड़ के दौरान हुई है, जिसमें जुनैद के पैर में गोली भी लगी हुई है और उनसे बारीकी से पूछताछ कर रही है बाकायदा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा जो दोनों शवों का भी पी एम भी किया जा रहा है मौके पर।
धीरज, इस पर प्रशासन का क्या कुछ अभी तक कहना है?
देखिए, जो जिला प्रशासन है वो पूरी तरीके से मुस्तैद है, बता रहा है कि बारीकी से हर एक तत्व पर, हर एक पॉइंट पर बारीकी से जांच कर रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें विपक्ष की तो बाकायदा सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का भी ट्वीट आया है कि उत्तर प्रदेश की जो कानून व्यवस्था पूरी तरीके से ध्वस्त है, जहां पर महिलाएं सुरक्षित नहीं दिख रही।
जी
वहीं कांग्रेस पार्टी की तरफ से प्रियंका गांधी का भी ट्वीट आया हुआ है, वहीं बसपा से मायावती का भी ट्वीट आया। तो कहीं ना कहीं जो विपक्ष है बाकायदा पूरी तरीके से प्रदेश सरकार से बराबर ट्वीट पर ट्वीट और कानून व्यवस्था को लेकर बराबर आरोप लगा रहा है।
जी धन्यवाद धीरज तमाम जानकारी के लिए। फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।